IMD की साइंटिस्ट सोमा सेन रॉय जी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। मैम, जिस तरह से Delhi में लगातार हीट वेव देखा जा रहा है, तापमान सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास डिग्री तक पहुंच रहा है, क्या इसको लेकर अपडेट है? क्या तापमान और भी बढ़ेगा या इसमें कुछ गिरावट आएगी?
देखिए, अगले दो से तीन दिन तक नॉर्थ वेस्ट इंडिया जो जहां पर अभी heat wave to severe heat wave चल रही है, यहाँ टेम्परेचर्स ऐसे ही रहेगी और उससे आगे एक पश्चिम विक्षोभ आएगी जिसके चलते हमारी उम्मीद है एक से दो डिग्री गिरने की संभावना है नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। तो इसके चलते हमने रेड अलर्ट दो से तीन दिन तक पूरा नॉर्थ वेस्ट इंडिया यानी कि Rajasthan, Punjab, वेस्ट Rajasthan, Punjab, Haryana, वेस्ट उत्तर प्रदेश, इन सभी राज्यों में हमने रेड अलर्ट जारी किए हैं और आगे हम ऑरेंज या येलो अलर्ट की तरफ जाएंगे जब थोड़ा सा वेदर थोड़ा डिक्रीज होने की संभावना है।
Delhi में जो लोग मैम, खासकर अगर बात करें सुबह नौ बजे या दस बजे के आसपास काफ़ी ज़्यादा तेज़ धूप हो जाती है, शाम के चार पाँच बजे तक रहती है और इसके साथ साथ जो लू के थपेड़े हैं उनका भी सामना करना पड़ता है, तो क्या ये जो है इससे कुछ दिनों में राहत मिलेगी?
देखिए, जैसे मैंने बताया दो से तीन दिन तक बहुत ज़्यादा राहत का उम्मीद नहीं है क्योंकि एक पश्चिम विक्षोभ निकलते जा रहे हैं और जिसके चलते एक स्ट्रॉन्ग एंटीसाइक्लोनिक फ्लो है और ये विंड्स भी आ रही है आपकी आ, आ, पाकिस्तान के ऊपर से, जो कि वहाँ पर टेम्परेचर्स अभी 50 डिग्री के सेल्सियस के आसपास है। पाकिस्तान के साथ साथ हमारे पश्चिमी Rajasthan में भी अभी 49, 50 के रेंज में है। तो ये जो जगह से विंड्स आ रहे हैं, स्ट्रॉन्ग विंड्स आ रहे हैं, इनके साथ साथ हीट वेव का जो हॉट टेम्परेचर्स जो है पूरा नॉर्थ वेस्ट इंडिया में एडवेक्ट हो रही है।
मैम, लोग सावधानी क्या बरतें, क्या सुझाव है आपका उनके?
अगर आपको जैसे इस समय दिन में दिन के समय कम से कम निकले तो अच्छा है क्योंकि डिहाइड्रेशन बहुत जल्दी हो जाते हैं और मॉइस्चर शरीर से बिल्कुल निकल जाता है, हीट स्ट्रोक, सन स्ट्रोक होने की पॉसिबिलिटी रहती है। पानी ज़्यादा पिया करिए और छतरी लेके निकला करिए। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है याद रखने का है कि ये सिर्फ टेम्परेचर्स नहीं है, साथ में जो स्ट्रॉन्ग लू विंड्स बहते हैं 47-48 डिग्री सेल्सियस का, ये टेम्परेचर का जो विंड्स है ये भी आपका शरीर को पूरा सुखा देता है, जिसके चलते बॉडी बहुत जल्दी वीकन कर जाता है।
शुक्रिया बात करने के लिए।